नेक्स्ट आपका टॉपिक है 6.2 which is basically terminal velocity. अब Terminal Velocity कौन सी वेलोसिटी होती है? ये जो मैं शेप बना रहा हूँ आपने याद रखना ये एक ऑब्जेक्ट है, इसका मास एम है। जो ऊपर की तरफ एरो है ये एफ डी है, एफ डी रिप्रेजेंट करता है ड्रैग फोर्स को, नीचे जो आ रहा है वह ग्रेविटेशनल फोर्स का है एफ जी। आप बताएँ किसी भी चीज़ को हम जब छोड़ते हैं तो ग्रेविटेशन फ़ौरन उस चीज़ को नीचे खींचती है, यानी मैं किसी हाइट पे एक ऑब्जेक्ट को, पेन को ही फेंकता हूँ तो आपको पता है वो पेन भी कहाँ गिरेगा। Let's see ये पेन है, इसे मैंने छोड़ा तो ये नीचे गिरेगा। इसे नीचे ले जाने वाली फोर्स है ग्रेविटी। जब ये नीचे जा रहा है तो ऊपर की तरफ जो फोर्स इस पर लग रही है वो फ्रिक्शनल फोर्स है, ड्रैग फोर्स है। हमने अभी पढ़ा कि फ्लूइड क्या होता है जो फ्लो कर सके, जाहिर सी बात है जो एयर्स के मॉलिक्यूल्स आगे पीछे हैं अब इस वक्त पेन के, वो सारे फ्लो करें, वो फ्लूइड है। जब मैं इसे छोड़ता हूँ तो वो इसके ऊपर की तरफ लगते हैं, फोर्स लगाते हैं, और ग्रेविटी इसे नीचे की तरफ खींचती है, नीचे की तरफ फोर्स लगाती है, यानी ये फ्लूइड में से गुजर रहा है तो इसे ड्रैग फोर्स का सामना करना पड़ेगा, इसलिए एफ डी लिखा हमने। अब Terminal Velocity कौन सी होती है आपने ये देखना है। सर्दियों में, जैसे अभी सर्दियाँ चल रही हैं, दिसंबर है आपको पता है, तो इस मौसम में आप फॉग देखते हैं, आजकल भी फॉग काफ़ी पड़ रही है, आप देखते हैं आपको फॉग के जो ड्रॉपलेट हैं वो नज़र आ रहे होते हैं। गर्मियों में आपको नज़र नहीं आते, लेकिन सर्दियों में आपको ये फॉग नज़र आती है। फॉग होती क्या बेसिकली, जैसे हम धुंध कहते हैं, जो आपके एयर्स के मॉलिक्यूल्स होते हैं, ये एयर्स के मॉलिक्यूल्स हैं, इनमें जब आपने याद रखना, इनमें जब वाटर फिल हो जाता है ना, पानी अंदर इनमें फिल हो जाता है, तो फिर आपको वाइट कलर में नज़र आना शुरू हो पड़ते हैं। इसीलिए जब आप देखो धुंध में सफ़र करते हो, अगर बाइक पे आप जा रहे हो या रनिंग कर रहे हो, तो आपके हाथ पाँव गीले हो जाते हैं, आपके कपड़े इवन गीले होते हैं, क्योंकि ये ड्रॉपलेट में जो पानी होता है जब वो आपसे कोलाइड करता है, टकराता है, तो ये टूट जाते हैं और पानी आपके हाथों वगैरह पे, कपड़ों वगैरह पे आ जाता है। इसके अलावा जब आप देखते हो धूप निकलती है, धूप के निकलते ही ज़मीन सारी गीली हो जाती है और ये ड्रॉपलेट गायब हो जाते हैं, क्योंकि धूप के निकलते ही आपको पता है पानी सारा लिक्विड से गैस बन के ऊपर चला जाता है और कुछ जो है ज़मीन पे गिर जाता है। तो आप देखते हो कि ड्रॉपलेट फ़ौरन उड़ जाते हैं धूप के अंदर, लेकिन जब तक सन नहीं निकल रहा होता, आपके यहाँ पे क्लाउड्स होते हैं, बादल होते हैं, तब तक आपको ये फॉग नज़र आती है। अब बात यह है कि फ्लो फॉग जो है देखें रुकी हुई होती है, ज़मीन पे नहीं गिर रही होती है, ना ऊपर जा रही होती है, सेंटर में कहीं रुकी होती है और हमें नज़र आ रही होती है। अब ये सब होता है Terminal Velocity की वजह से। अब Terminal Velocity की ज़रा डेफिनेशन देख लेते हैं कि when the drag force become equal to the weight of the falling object, object या बॉडी जो भी कह लें, then its velocity become constant. This constant velocity is called VT. VT का मतलब है Terminal Velocity. मींस जब ड्रैग फोर्स आपकी इक्वल हो जाए वेट ऑफ ड्रॉपलेट, इसे एग्जांपल ले लें आप, ड्रॉपलेट के वेट के बराबर जब आपकी ड्रैग फोर्स हो जाए जो नीचे से ऊपर लग रही है, फॉलिंग ऑब्जेक्ट मतलब ड्रॉपलेट ही समझने नीचे गिर रहा है, तो एक वेलोसिटी आती है जो कांस्टेंट हो जाती है। कांस्टेंट वेलोसिटी का मतलब है कि वो कांस्टेंटली नीचे आ रही होती है, उसमें चेंज नहीं आ रहा होता। और कांस्टेंट वेलोसिटी में आपको पता है एक्सेलरेशन ज़ीरो हो जाती है, क्योंकि एक्सेलरेशन होती है rate of change of velocity. जब वेलोसिटी में चेंज नहीं आ रहा वो कांस्टेंट है, तो एक्सेलरेशन क्या है यहाँ पे ज़ीरो है। तो इस वेलोसिटी को बेसिकली हम क्या कहते हैं, Terminal Velocity. इसकी एक्सप्लेनेशन इसी तरह है कि आप इस ड्रॉपलेट को कंसीडर करें, समझें ये ड्रॉपलेट है पानी का जो नीचे गिर रहा है, फॉग का कह लें, फॉग का ड्रॉपलेट या ये पानी का ड्रॉपलेट जो नीचे गिर रहा है, सर्दियों की एग्जांपल ले लें। अब ग्रेविटी की जो फोर्स है, ग्रेविटेशनल फोर्स है एफ जी, वो इसे नीचे खींच रही है, लेकिन जो ड्रैग फोर्स है वो इसे ऊपर की तरफ धक्के दे रही है। तो अब आप देखें, एक फोर्स लग रही है इस पर नीचे की तरफ और एक फोर्स इस पर लग रही है ऊपर की तरफ, तो जो इस पर नेट फोर्स लगेगी बेसिकली वो किसके बराबर होगी, नेट फोर्स आपकी बराबर आ जाएगी वेट के, वेट ड्रॉपलेट का माइनस डी एफ के। डी एफ का मतलब है ड्रैग फोर्स। जैसे कल हमने आपने लास्ट लेक्चर में पिछले चैप्टर में जो टॉपिक पढ़े थे वेटलेसनेस के, या आपने जो लिफ्ट और वेट की एग्जांपल ली थी अपेरेंट एंड रियल वेट, उसमें भी आप कुछ यही देखा करते थे, याद होगा आपको। तो यहाँ पे देखें ड्रॉपलेट पे जो फोर्स लगेगी नेट फोर्स, वो basically weight minus drag force की होगी, क्योंकि जाहिर सी बात है वेट उसका ऑब्जेक्ट जो ग्रेविटी उसे नीचे खींच रही है और ड्रैग फोर्स जो ऊपर की तरफ लग रही है वो इसमें से माइनस होगा। और अगर आपका ड्रॉपलेट या ऑब्जेक्ट नीचे गिरा तो इसका मतलब ये है कि वेट ग्रेटर है ड्रैग फोर्स से। अगर वेट आपको पता है हल्का हो तो ड्रैग फोर्स जो नीचे से ऊपर लग रही हो, जैसे शॉपर वगैरह आसमान से गिरे तो आपको पता है डायरेक्ट नीचे नहीं आते, वो हवा में उड़ना शुरू कर देते हैं। इनकेस तेज़ हवा चले तो वो आसमान पे ही ले जाते हैं उन चीज़ों को अपने साथ। तो उस केस में वेट हल्का होता है और ड्रैग फोर्स ज़्यादा होती है। लेकिन यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट आपका नीचे गिर रहा है आप कह रहे हैं, तो फिर इसका मतलब उसका वेट ज़्यादा है, ड्रैग फोर्स कम है। आगे चल के इस इक्वेशन को हम इस तरह लिख सकते हैं, नेट फोर्स का मतलब एफ, वेट का मतलब डब्ल्यू, ड्रैग फोर्स हमने पढ़ी सिक्स पाई eta R V. F का मतलब है एम में, वेट का मतलब है एम जी, और six pi eta R V अपनी जगह वेट। अब यहाँ पे ज़ाहिर सी बात है जो ए आ रहा है वेट भी एफ के बराबर होता है, आपको पता है। यहाँ पे जो ए आ रहा है वो ड्यू टू ग्रेविटी, ग्रेविटी आ रहा है, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन है जो ऑब्जेक्ट को नीचे ला रही है, तो ए के बजाय जी लिखेंगे और ये वो फोर्स है जो इस ऑब्जेक्ट पे लग रही है। यहाँ तक आपको ऑप्शन बात समझ आ गई होगी। अब हमने कहा कि Terminal Velocity आएगी, Terminal Velocity कब आएगी? अब जैसे एग्जांपल हम ले रहे हैं ड्रॉपलेट की फॉग के सर्दियों में, तो आपको पता है जब ये ड्रॉपलेट नीचे गिर रहे होते हैं और सर्दियाँ होती हैं, सूरज भी लेट निकलता है, तो आप देखते हैं जो ड्रैग फोर्स होती है वो एकदम से ग्रेविटेशनल फोर्स की क्या हो जाती है, या ऑब्जेक्ट ऑफ मैस जो है, जो ऑब्जेक्ट है उसके जो वेट है उसकी क्या हो जाती है, बराबर हो जाती है। तो जैसे ये बराबर होती है तो आपका ड्रॉपलेट आपको नज़र आना शुरू हो पड़ता है सर्टेन हाइट पे। अब जब वो सर्टेन हाइट पे नज़र आया तो इसका मतलब उसकी एक्सेलरेशन क्या हो गई, ज़ीरो, क्योंकि वेलोसिटी उसकी अब क्या हो गई है, कांस्टेंट, वेलोसिटी में चेंज नहीं आ रहा। जब वो ऊपर से नीचे गिर रहा था तो उसकी आहिस्ता आहिस्ता वेलोसिटी में क्या हो रहा था, इंक्रीज। जब उसकी वेलोसिटी में इंक्रीज हो रहा था तो ड्रैग फोर्स भी क्या हो रही थी, इंक्रीज कर दी, क्योंकि ऑब्जेक्ट ऊपर से जब नीचे गिर रहा है तो हवा भी नीचे से तेज़ी से ऊपर की तरफ उसको लग रही है। और नीचे आते आते एक ऐसा पॉइंट आएगा जब आपका जो ये वेट होगा, इस ऑब्जेक्ट का वेट, ये ड्रैग फोर्स की क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। और जैसे ही इक्वल होगा तो आपकी जो वेलोसिटी है उसमें चेंज आने के बजाय चेंज नहीं आएगा बल्कि वो कांस्टेंट हो जाएगी। तो जैसे वेलोसिटी कांस्टेंट हुई तो एक्सेलरेशन क्या हो जाएगी, ज़ीरो। तो ये जो नेट फोर्स एफ का फार्मूला है वो कुछ ये बन जाएगा। ए को यहाँ मैं पुट करूँ तो ये ज़ीरो हो जाता है, यहाँ पे M G minus six R into V आ जाता है। अब यहाँ से अगर मैं वी निकालना चाहूँ तो वी मैं कैसे निकालूंगा, वी के साथ मैं टी लिख देता हूँ जो बताएगा कि Terminal Velocity आ गई है। ये माइनस था सारा उधर गया तो आपको पता है प्लस हो जाएगा। Six pi N R multiply हो रहा है, इक्वल के इस साइड आएगा तो डिवाइड हो जाएगा। ये Terminal Velocity का एक रिलेशन आया। अब इसमें मैस है, मैस है किसका, ड्रॉपलेट का। अगर हम मैस निकालना चाहें तो मैस का फार्मूला हमारे पास होता है m is equal to density into volume. मतलब जिस ऑब्जेक्ट का भी हम मैस निकालना चाह रहे हैं हमें उसकी डेंसिटी पता हो, उसका वॉल्यूम पता हो, दोनों को मल्टीप्लाई करें तो उसका मैस आ जाता है। अगर मैस और वॉल्यूम पता हो तो डेंसिटी आ जाती है। तो मैस का हम रिलेशन निकालेंगे, डेंसिटी उसी तरह और वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है four over three pi R square. इस एम को आप Terminal Velocity की इक्वेशन में जब पुट करेंगे तो आपके पास यहाँ आ जाएगा टू, पहले तो आप लिखें rho four pi R square over three, इसके साथ आपके पास है जी और नीचे आपके पास सिक्स पाई एन आर।
ये जब डिवाइड से मल्टीप्लाई में आएंगे, इनटू आपके पास यहाँ पर है जी, नीचे है थ्री, मल्टीप्लाई करेंगे one over six pi eta R. यहाँ पे आप कैंसिल आउट करना शुरू करें तो देखें आपके पास आ जाएगा टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, पाई पाई से कट जाएगा, आर एक आर से कट जाएगा आपके पास। यहाँ पे आपके पास ऊपर बचेगा टू, उसके साथ बचेगा जी, ये टू ये जी, साथ में आपके पास देखें क्या रह जाएगा, आपके पास आ जाएगी रो आ जाएगी। इसके अलावा यहाँ पे एक चीज़ जो है क्यूब होता है, रेडियस का क्यूब, यहाँ पे आपके पास क्यूब होगा, क्यूब कटेगा नीचे आर से, तो आपके पास यहाँ पे आर की वैल्यू कितनी बचेगी टू। इसके बाद नीचे क्या बचेगा थ्री थ्री ज़ा आपके पास बचेगा नाइन और ईटा। ये आपके पास आ जाएगा Terminal Velocity का रिलेशन। Terminal Velocity के रिलेशन से हमें पता क्या चल रहा है, टू भी कांस्टेंट है, नाइन भी कांस्टेंट है। अब जाहिर सी बात है ईटा है उसकी कोई स्पेसिफिक वैल्यू होगी, जी भी कांस्टेंट है, डेंसिटी भी जाहिर सी बात है जो ऑब्जेक्ट ले रहे हैं उसकी डेंसिटी भी कुछ कांस्टेंट होगी। पता ये चल रहा है कि Terminal Velocity रेडियस के क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। अगर रेडियस इंक्रीज़ करता है ऑब्जेक्ट का, कोई बड़ा ऑब्जेक्ट गिरता है उसका रेडियस बड़ा है तो Terminal Velocity भी क्या हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी। और यहाँ पे रेडियस स्क्वायर में अगर आपका रेडियस डबल हो जाता है ऑब्जेक्ट का तो Terminal Velocity आपकी फोर टाइम क्या कर जाएगी, इंक्रीज़ कर जाएगी। तो होप सो आपको ये लेक्चर समझ आया होगा। दोनों टॉपिक इनसे रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो आपने लाजमी पूछ लेना है। Thank you so much, अल्लाह हाफिज़।